Hello students, welcome in Get Knowledge Spread Knowledge. This is Divya Maheshwari. Students, आप सीख रहे हैं कंप्यूटर की IT matrix का class-6 का चैप्टर 1, जिसका नेम है कंप्यूटर लैंग्वेज। और आज हम जानने वाले हैं इस वीडियो में ट्रांसलेटर के बारे में, ट्रांसलेटर क्या होता है और उसके टाइप्स कितने होते हैं, ये सब कुछ जानेंगे। So without wasting the time let's begin. तो स्टूडेंट्स चलिए ट्रांसलेटर के बारे में जानते हैं, बट बिफोर स्टार्टिंग इट मैं आपको एक एग्जाम्पल से समझाती हूँ कि ट्रांसलेटर होता क्या है कंप्यूटर में। सो देखिए, ट्रांसलेटर के लिए हम समझते हैं कि एक रूम में दो लोग बैठे हुए हैं, जिसमें एक चाइनीज़ है और एक इंडियन है, और इंडियन को चाइनीज़ बोलनी नहीं आती है और ना ही चाइनीज़ समझनी आती है, और चाइनीज़ जो बैठे हुए हैं उन्हें इंडियन लैंग्वेज नहीं आती है, हिंदी नहीं आती है और ना ही वो बोल सकते हैं। अब इन दोनों को आपस में कम्युनिकेशन करना है, एक दूसरे से बातचीत करनी है, तो उसके लिए क्या करा जाए जिससे वो बातचीत करें और एक दूसरे को अपनी बात अपनी लैंग्वेज में समझा सकें और समझ सकें सामने वाले की बात को। तो उसके लिए हमें एक व्यक्ति की आवश्यकता है जो एक थर्ड पर्सन होगा, जो दोनों लैंग्वेज को जानता हो और दोनों ही पर्सन्स को वो उनकी लैंग्वेज में समझा सकता हो। तो इस तरह से दोनों लोगों के बीच में कम्युनिकेशन कराने के लिए जो थर्ड पर्सन है उसे ट्रांसलेटर कहा जाता है। स्टूडेंट्स, ये ट्रांसलेटर जो होता है ये कंप्यूटर में भी कुछ इस तरह से ही वर्क करता है, जो कि लैंग्वेजेस को चेंज करता है। एक और एग्जांपल से समझाती हूँ स्टूडेंट्स आपको कि जब आप इंटरनेट पर गूगल ट्रांसलेटर ओपन करते हैं तो गूगल ट्रांसलेटर भी कुछ इसी तरह का वर्क करता है। आप किसी भी लैंग्वेज को जब टाइप कर देते हैं और उसको ट्रांसलेट जिस भी लैंग्वेज में आप उसका मीनिंग देखना चाहते हैं, उसको ट्रांसलेट करना चाहते हैं, तो वो उसी में ट्रांसलेट कर देता है। तो वो भी एक ट्रांसलेटर ही है। चलिए अब डिटेल में समझ लेते हैं ट्रांसलेटर होता क्या है। अ ट्रांसलेटर और language processor converts the instruction into a machine language to make it a computer understandable language. एक ट्रांसलेटर या फिर इसे लैंग्वेज प्रोसेसर भी बोल सकते हैं। तो एक ट्रांसलेटर या लैंग्वेज प्रोसेसर इंस्ट्रक्शंस को मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है ताकि जो कंप्यूटर को समझ में आने योग्य लैंग्वेज में बनाया जा सके। मीन्स इसको इस तरह से बनाया जा सके जिससे इसे कंप्यूटर समझ पाए। तो ट्रांसलेटर का काम या लैंग्वेज प्रोसेसर का काम इंस्ट्रक्शंस को कन्वर्ट करना होता है, जिससे कि ये इंस्ट्रक्शंस जो हैं वो कंप्यूटर को समझ में आ पाए, कंप्यूटर को समझ में आने वाली भाषा में बन सकें। Figure 1.3 shows different type of translator used by a computer. Figure 1.3 हमें डिफरेंट डिफरेंट टाइप के ट्रांसलेटर्स जो कंप्यूटर द्वारा यूज किए जाते हैं दिखाती है। देखिए फिगर 1.3 में types of translator, types of translator में सबसे पहले है Assembler, सेकंड में Compiler और थर्ड आ जाता है Interpreter. तो चलिए डिटेल में इन्हें जान लेते हैं कि Assembler क्या होता है। फर्स्टली जानते हैं।
An assembler translate the assembly language program into machine language program. एक Assembler क्या करता है? एक Assembler असेंबली लैंग्वेज प्रोग्राम को मशीन लैंग्वेज में ट्रांसलेट करता है। जितनी भी असेंबली लैंग्वेज प्रोग्राम्स होते हैं उन्हें कन्वर्ट करने के लिए, उन्हें ट्रांसलेट करने के लिए मशीनी लैंग्वेज में Assembler की जरूरत होती है, which can be understood by the processor, जो कि प्रोसेसर के द्वारा समझा जा सकता है। सो, यहाँ पर दिखाया गया है कन्वर्जन बाय Assembler, Assembler के द्वारा किस तरह से कन्वर्जन होता है मशीनी लैंग्वेज में। सबसे पहले असेंबली लैंग्वेज प्रोग्राम को इनपुट किया जाता है Assembler में, then Assembler क्या काम करता है, आउटपुट दिखाता है मशीन लैंग्वेज प्रोग्राम में। सो ये मीडिएटर का काम करता है, ये असेंबली लैंग्वेज को अपने अंदर लेता है और उसके बाद उसके आउटपुट मशीनी लैंग्वेज में दे देता है। इस तरह से ये कन्वर्टर का काम करता है। यहाँ एवा इन्फो बॉक्स में हमें बता रही है the program written in assembly language और high level language is called source code. Assembly language या हाई लेवल लैंग्वेज में लिखे हुए प्रोग्राम को क्या कहा जाता है, सोर्स कोड कहा जाता है। And the program converted into machine language using a translator is known as object code. Translator का यूज करके मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट किए गए प्रोग्राम को क्या कहा जाता है, इसे जाना जाता है ऑब्जेक्ट कोड के रूप में। जब ट्रांसलेटर का यूज करके किसी मशीनी लैंग्वेज में प्रोग्राम को कन्वर्ट किया जाता है तो उसे ऑब्जेक्ट कोड के रूप में भी जाना जाता है। नाउ जानते हैं Compiler के बारे में। A compiler is a language translator program. एक Compiler एक लैंग्वेज को ट्रांसलेट करने का प्रोग्राम है, which converts a high level language program into machine language, जो हाई लेवल लैंग्वेज प्रोग्राम्स को मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है। It translates the entire program into machine language at once as soon as all syntax errors are removed. जैसे ही सभी सिंटैक्स एरर रिमूव कर दिए जाते हैं तो यह क्या करता है, ये पूरे के पूरे प्रोग्राम को मशीन लैंग्वेज में तुरंत ट्रांसलेट कर देता है। That means जब प्रोग्राम में कुछ एरर्स होते हैं, सिंटैक्स एरर होते हैं, तो सबसे पहले उन्हें जैसे ही रिमूव किया जाता है तो ये पूरे के पूरे प्रोग्राम को मशीन लैंग्वेज में तुरंत ही कन्वर्ट कर देता है, ट्रांसलेट कर देता है। It takes less time to compile machine code. यह मशीन कोड में कंपाइल करने के लिए बहुत कम समय लेता है। Now info box में एवा हमें अगेन बता रही है Compiler was introduced in 1952। Compiler 1952 में इंट्रोड्यूस किया गया। Since then hundred of third generation languages 3GLs have been developed. तब से सैकड़ों थर्ड जनरेशन लैंग्वेज विकसित की गई हैं, benefiting programmers in business and science, और बिजनेस और साइंस में प्रोग्रामर्स को बहुत लाभान्वित कर रही हैं। देखिए यहाँ पर कन्वर्जन बाय Compiler में बताया गया है कि सबसे पहले हाई लेवल लैंग्वेज प्रोग्राम को इनपुट किया जाता है Compiler में, then Compiler इसको कंपाइल करता है, then output देता है और उसे मशीन लैंग्वेज में चेंज कर देता है। सो, इस तरह से ये Compiler प्रोसेस करता है, ये भी मीडिएटर की तरह ही प्रोसेस करता है। Now Interpreter के बारे में जानते हैं। Unlike a compiler an interpreter translate a program line by line. Compiler के विपरीत Interpreter क्या करता है, Interpreter एक प्रोग्राम को लाइन बाय लाइन पंक्ति के द्वारा ट्रांसलेट करता है, कि एक पंक्ति को ट्रांसलेट करता है। दैट इज अर्थात it is takes up one statement of high level language at a time. यह एक बार में हाई लेवल लैंग्वेज के स्टेटमेंट को लेता है, ट्रांसलेटेड उसे ट्रांसलेट करता है and then execute the instruction और इंस्ट्रक्शंस को एग्जीक्यूट करता है। दैट मीन्स कि ये सबसे पहले स्टेटमेंट को जो हाई लेवल की स्टेटमेंट होती है उसे एक ही बार में ले लेता है और उसके बाद उसे ट्रांसलेट करता है और उसके बाद वो इंस्ट्रक्शंस को एग्जीक्यूट करता है। Interpreter repeats the same procedure until the last statement is translated into machine language. देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ बताया गया है कि Interpreter इस प्रोसीजर को रिपीट करता है जब तक लास्ट स्टेटमेंट मशीन लैंग्वेज में ट्रांसलेट की जाती है। जब तक लास्ट स्टेटमेंट ट्रांसलेट की जाती है तब तक ये इस प्रक्रिया को रिपीट करता रहता है। जब सारी स्टेटमेंट्स हो जाती है तो स्टॉप हो जाता है। If there are any syntax error in source program, यदि सोर्स प्रोग्राम में कोई भी सिंटेक्स एरर होता है so they are brought to attention of programmer as soon as program statement is interpreted. तो जैसे ही प्रोग्राम स्टेटमेंट इंटरप्रेटेड की जाती है तो जो भी सिंटेक्स एरर्स होते हैं वो प्रोग्रामर के ध्यान में लाए जाते हैं, कि प्रोग्राम को दिखाए जाते हैं कि ये सिंटेक्स एरर हैं। Thus it makes finding and correcting errors easier and quicker. इस प्रकार यह एरर्स को करेक्ट करने और फाइंड करने में आसान और तेज बना देता है। देखिए यहाँ पर दिखाया गया है conversion by interpreter. High level language program को इनपुट किया जाता है Interpreter में, देन Interpreter उसको इंटरप्रेट करता है और उसके बाद आउटपुट दिखाता है मशीन लैंग्वेज प्रोग्राम में। सो, इस तरह से कन्वर्जन करता है Interpreter. आई होप स्टूडेंट्स आपको ये वीडियो क्लियर हो गया होगा। यदि आपको कोई भी क्वेरी है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा और साथ में चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिएगा ताकि आपको वीडियोस की इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ अगेन आपसे मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय।